Hello friends, welcome to my channel. Friends, कल जो हमने एक वीडियो पोस्ट की थी ये प्रैक्टिकल बुक ऑफ mri के लिए, उसके लिए अभी मैं point of view section wise मैं आपको शो कर देता हूँ एक बार कि आपको अंदर क्या क्या चीज़ जानने को मिलने वाला है। ओके, तो अंदर थोड़ा मैं आपको फास्ट एक बार बता देता हूँ कि सेक्शन वाइज क्या क्या आपको मिलेगा। इंडेक्स तो मैंने आपको बताई है, बट अंडर कैसे है वो सब कुछ मैं आपको शो कर देता हूँ। ठीक है, तो सेक्शन 1 है ये। सेक्शन 1 में basic principles of MRI, physics concept, basic terms, rules of MRI planning, sequence full form and characterize images. तो उसमें ऐसा है कि भाई अपना ये जो पहला प्लानिंग का जो है बेसिक प्रिंसिपल ऑफ MRI, यही किसी को कभी पता नहीं रहता है कि भाई एक्सियल कैसे बनाते हैं, सजाइटल कैसे बनाते हैं, कोरोनल कैसे बनाते हैं। तो ये हमने पूरा डायग्राम से रेडी किया है कि एक्सियल चाहिए तो सुपीरियर टू इंफीरियर है, सजाइटल मतलब right to left and coronal anterior to posterior. ये पूरा डायग्राम आपको बताया गया है। ये बेसिक रूल है, ये तो आपको आना ही चाहिए तो ही आप आगे काम कर सकते हो। वैसे ही बहुत अच्छी अच्छी नॉलेज आपको ये बुक में मिलने जाने वाली है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अभी ये बोन मैरो कैसा दिखता है सीक्वेंस के ऊपर, ठीक है, स्टर के ऊपर कैसा दिखता है, मसल्स कैसा है स्टर के ऊपर, ये सब कुछ इसमें लिखा गया है और इसमें बताया गया है, पूरा डेमोन्स्ट्रेट किया है हमने कि इसको कैसे देखना है। फिर अभी ये नी जॉइंट की इमेजेस है, शोल्डर है और ये सर्वाइकल स्पाइन है। ऐसे ही सब कुछ लिखा गया है कि कौन से सीक्वेंस पे कौन सी चीज़ डार्क दिखती है, कौन सी ब्राइट है, कौन सी ग्रे है। ओके, वो सब कुछ ये लिखा गया है इसके ऊपर। अभी सेक्शन 2 में आपको बता दूं। सेक्शन 2 में है head and neck, spine, chest, abdomen, pelvis, upper limb, lower limb. इसमें पूरा मतलब आप सोचो कि हेड टू टो सब कुछ इसमें इंक्लूडेड है। इसमें सब कुछ बेसिक थिंग लिखी गई है कि duties of MRI technician, contraindication, okay, and patient preparation, कैसे आपको पेशेंट से बिहेव करना है, कैसे उसको प्रिपेयर करना है before MRI examination. Head and neck आ गया ये। अभी हेड में आप देखने जाए तो हेड में कितना कौन सा कौन सा स्कैन आता है, तो ब्रेन है, ब्रेन एंजियो है, ब्रेन वीनो है, टेम्पोरल लोब है, पोस्टीरियर फोसा है, IAM है, पिट्यूटरी फोसा है, orbit, paranasal sinus, pharynx, larynx, वो सब नेक में आ जाएगा। TM joint, okay, cranial nerve मतलब अपना इसको ट्राइजेमिनल प्रोटोकॉल भी हम बोलते हैं, CP angle protocol भी बोलते हैं क्रेनियल नर्व्स के लिए। ओके, सलाइवरी ग्लैंड ये नेक में आ जाएगा। तो ये सब डिटेल में फिर आपको शो किया है बुक में। अभी ये देखिए बेसिक एनाटॉमी ऑफ ब्रेन, ऐसा सब कुछ डायग्राम के साथ लिखा गया है ये बुक के अंदर। ये हमारा प्रोटोकॉल्स है, जैसे कि सीमेंस के ये प्रोटोकॉल है ब्रेन के लिए और सीक्वेंस का नाम ऐसे रहता है। सेम डिजिटल G 1.5 Tesla में ये प्रोटोकॉल यूज़ किया जाता है। वैसे ही सब स्कैन के अंदर कौन सा प्रोटोकॉल सीमेंस का है, कौन सा जी का है, वो सब कुछ इसमें डेमोन्स्ट्रेट किया है हमने। कॉन्ट्रा इंडिकेशन वो भी आपको एक्सप्लेन करना चाहिए पेशेंट को। ओके, अभी ये आप देखते हैं indication for contrast enhancement brain scan, कौन से कौन से लीजन में आपको कॉन्ट्रास्ट करना है वो भी इसमें लिखा गया है। ओके, ये प्लानिंग प्रोटोकॉल वगैरह है, कैसे प्लान करते हैं, सजाइटल, ये एक्सियल का प्लानिंग है और कोरोनल और साइज के ऊपर बॉक्स है। ओके, अभी ये फॉर्मेट भी लिखा गया है कि भाई आपको कौन से फॉर्मेट में देना है, वो फॉर्मेट आपको वो हिसाब से आप करोगे तो आपको किसी को पूछने की ज़रूरत नहीं है। यही सेम इमेजेस इतनी आपको फिल्म में डाल देना है, ये पूरा डिटेल में लिखा है इसमें। Cervical spine, thoracic, lumbar, okay, spine का सेक्शन है, इसमें पूरा पहले एनाटॉमी है, फिर स्पाइन का डिटेल इसमें बताया गया है। सेम ये सर्वाइकल स्पाइन के लिए प्रोटोकॉल सीमेंस का और जीई का। Chest, lung, sternum, heart, great vessel, breast and brachial plexus, इसमें भी वैसा ही प्लानिंग वगैरह सब कुछ है, प्रोटोकॉल के साथ में है। ये सीमेंस का प्रोटोकॉल है, ये जी का प्रोटोकॉल है। ओके, ऑलमोस्ट सेम ही है, थोड़ा ऊपर नीचे रहता है, मतलब अपने डॉक्टर के हिसाब से जो हमारे radiologist साहब बोलते हैं, कभी कभी एक्स्ट्रा सीक्वेंस लेने का ज़रूरत पड़ सकता है, वो आपको ऑलवेज़ आपके radiologist के हिसाब से चलना चाहिए। Okay, abdomen, liver, biliary, kidneys, renal, angio, adrenal glands, pancreas and small bowels, same वैसे ही है फिल्म फॉर्मेट वगैरह। पेल्विस का आ गया, पेल्विस में CA rectal, urinary bladder, female urethra, pelvis fistula, rectovaginal fistula, Protogram, hips, psoas, SI, lumbar plexus, upper limb, shoulder, clavicle, scapula, humerus, elbow, forearm, wrist and hand. ये सब कुछ डिटेल में है फिर अंदर। ये खाली मैं आपको फास्ट व्यू करके बता रहा हूँ। ये वैसे ही शोल्डर, तो इंडिकेशन फॉर MRI shoulder क्या क्या उसमें देखते हैं, ligament tear, fracture, soft tissue masses, fractures in children, nerve impingement, avascular necrosis, neoplasm, evaluation of intra-articular loose bodies, infection of bone, synovial based disorders and marrow abnormalities. Lower limb में आता है femur, knee, tibia, ankle and foot. वैसे ही सेम सबका ऐसा ही है प्रोटोकॉल, GE का और सीमेंस का, लाइन वगैरह सब कुछ। अभी सेक्शन 3 मैं लास्ट टाइम बताना थोड़ा भूल गया था, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें पूरा एनाटॉमी डाला है हमने, ठीक है। सेक्शन 3 में हेड का है anatomy, neck, spine, chest, abdomen, pelvis, upper and lower limb, सब कुछ इसमें डिटेल वाइज है, ठीक है। ब्रेन का एक्सियल, सजाइटल, कोरोनल, एंजो में कैसा है, वीनो में कैसा है, वेन्स देखना है, आर्टरीज देखना है, सब कुछ इसमें डायग्राम के साथ में ऐसे एनाटॉमी वाइज इसमें बताया गया है विथ नंबरिंग, तो इजी रहेगा देखने के लिए, ठीक है। ये देखिए पूरा एनाटॉमी है कोरोनल के ऊपर, ये सब आर्टरीज हैं, ये हमारा वीनोग्राम का सब वेन्स है, ये सब वेन्स के नाम लिखे गए हैं। आपको देखने में इजी, इमीडिएटली आप खोल के ये देख सकते हो सेक्शन का, मुझे वीनोग्राफी का ये पिक्चर मिला है, कौन सी कौन सी वेन्स मुझे देखनी है, कौन से साइनस देखना है। Okay, sagittal view of venography. Neck में आ जाता है, नेक में सर्वाइकल स्पाइन है, इसमें भी सब कुछ डिटेल एनाटॉमी है, सॉफ्ट टिश्यू, ये सब neck, axial, cervical, lymph nodes, larynx वगैरह सब कुछ स्पाइन में आ जाते हैं। अभी चेस्ट, ऐसा सब कुछ आपको डिटेल बताया गया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आएगा और आपको यूज़फुल रहेगा। ये पूरा heart, left ventricle, inflow and outflow tract कैसे है डायग्राम के साथ इसमें बताया गया है। ओके, वेंट्रिकल्स का आउटफ्लो ट्रैक, एओटोग्राम है ये पूरा। पूरा एनाटॉमी आपको मतलब बहुत ही यूज़फुल रहेगा ये पूरा। ये MRCP का है पूरा। MRCP में इतनी चीज़ देखनी रहती है। ओके, ये बहुत ही मतलब इजीली आपको इसमें शो किया कर दिया है। शोल्डर, ये ब्रेस्ट का है, ये एंजियोग्राफी है, splenic and portal veins, abdomen, ये नी वगैरह आ गया। ओके, सब डिटेल आपको इसमें आ जाएगा। ACL PCL क्या है, कौन से लिगामेंट्स है, इजीली आपको आइडेंटिफाई हो जाएगा। ब्रेन, एब्डोमेन आ गया ये पूरा। ऐसे ही आपको पूरा डिटेल्स आपको मिल जाएगा एनाटॉमी के साथ में। ओके, और ये सेक्शन जो लास्ट है फोर्थ, इसमें पूरा पैथोलॉजी बताया गया है। मैंने आपको बताया था कि उसमें कैसा ट्यूमर वगैरह कैसा दिखता है। ओके, ये सबडुरल हेमेटोमास है। वैसे ही डिटेल में बहुत सारे केसेस आपको शो किया है कि हिल साइज फ्रैक्चर कैसे दिखता है, लैब्रल टेयर। ओके, तो ये है हमारा बुक का फॉर्मेट, कैसे अंदर आपको दिखेगा, क्या चीज़ आपको मिलने वाली है। ये म्यूकोसिल है। वैसे ही बहुत सारी केसेस इसके अंदर लोड किया गया है और आपको मज़ा आएगा। डैंडी वॉकर सिंड्रोम, ऐसे डैंडी वॉकर दिखता है। ओके, सो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये भी पसंद आएगी मेरी video. Please like, share and subscribe my channel. Press bell icon for more updates, and if you want this book you can contact me on my contact number. Both the things are available, hard copy as well as PDFs. Thanks for watching.